तो जिनको नहीं पता, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में अभी भी जो है 50% आरक्षण है। जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। छत्तीसगढ़ में अब जितने भी भर्ती परीक्षा होंगे, देखिए एग्ज़ाम तो सफलतापूर्वक हो रहे हैं, इसमें कोई बात, कोई दो राय नहीं है, लेकिन जब नियुक्ति होती है, ज्वाइनिंग के लिए सिलेक्शन प्रोसीजर की बात आती है, तो उस समय जो है आरक्षण बहुत ज़्यादा मैटर करता है। आखिरकार जो है CM ने भी माना कि छत्तीसगढ़ में जो है लागू है 50% आरक्षण, जिसमें अगर 50% आरक्षण के हिसाब से अगर बात करें तो SC को इसमें 16% आरक्षण मिलेगा, ST को जो है 20% आरक्षण और OBC को जो है 14% आरक्षण का लाभ जो इसमें मिलेगा। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें कहा गया है कि 58% आरक्षण पर जो है छत्तीसगढ़ सरकार जो है भर्तियां करा सकती हैं, भर्तियां जो है निकाल सकती हैं। तो 58% आरक्षण में हो क्या गया है कि इसमें SC का जो आरक्षण है 16%, वो आरक्षण जो है घट कर सीधा सीधा 12% जो है हो गया है। ये चीज़ें हैं। तो इसमें अगर 50% में जो है SC को 16%, ST को 20%, OBC को जो है 14%। वहीं जो है छत्तीसगढ़ में अगर हम बात करें तो 76% आरक्षण के लिए जो है विधानसभा में जो है सर्वसम्मति से भी पारित किया गया था 76% आरक्षण। लेकिन ये 76% आरक्षण जो है किसी भी रूप में किसी भी तरह से जो है टिक नहीं पाया। <clears throat> सर्वसम्मति से पारित होने के बावजूद भी इसे राज्यपाल के द्वारा हस्ताक्षर जो है नहीं किया गया, और जब तक राज्यपाल के द्वारा हस्ताक्षर नहीं किया जाता तब तक जो है संविधान में ये जो 76% आरक्षण है इसको गैर असंवैधानिक मानते हुए जो तत्कालीन राज्यपाल अनुसुईया उइके जी थी उन्होंने भी हस्ताक्षर नहीं किया, और जो वर्तमान में अभी राज्यपाल हैं और डॉक्टर हरिचंदन विश्वभूषण, उसने भी हस्ताक्षर करने से जो है साफ तौर पर इनकार कर दिया। अब ये देखने वाली बात रहेगा। देखिए छत्तीसगढ़ में आरक्षण बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर छत्तीसगढ़ में अभी कितने परसेंट आरक्षण है अगर किसी से पूछा जाए तो क्लियर रूप से जवाब नहीं दे पाएंगे, वो बोलेंगे 58% आरक्षण, लेकिन बिल्कुल नहीं। जब बिलासपुर हाई कोर्ट ने 58% आरक्षण को असंवैधानिक करार देते हुए रद्द कर दिया तो किस हिसाब से जो है फिर छत्तीसगढ़ में 58% आरक्षण से भर्तियां हो रही हैं। चलो भर्तियां तक तो ठीक है, लेकिन नियुक्तियां जो है किस आधार पर किए जा रहे हैं। अगर जहाँ तक अगर बात रहे फैक्ट के, सत्य के, तो जो है 50% आरक्षण ही अंतिम सत्य है और ये संविधान के हिसाब से ही है, क्योंकि संविधान भी यही बोलता है कि आप जो है किसी को भी 50% से ज़्यादा का आरक्षण का लाभ जो है नहीं दे सकते हैं। तो 58% आरक्षण में जो है ST को 20% से बढ़कर जो है सीधा सीधा 32% आरक्षण जो है इनका हो जाएगा। OBC का 14-14 और SC का जो है घट कर जो है 12%। ये चीज़ें हैं। तो एक वर्ग को प्रेफरेंस दिया जाए, लेकिन दूसरे वर्ग का आरक्षण जो है घटा दिया जाए, ये कहाँ की समझदारी है? ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और यही सब चीज़ें अभी <clears throat> फ़िलहाल जो है देखने को मिल रहा है। तो आपको यही मैं बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो है 50% आरक्षण ही है। भले ही 58% आरक्षण पर भर्तियाँ हो रही हों, लेकिन नियुक्तियाँ जो होगा वो आपका 50% आरक्षण के हिसाब से ही होगा। और शिक्षक भर्ती परीक्षा में बहुत से मामले जो है चल रहा है। शिक्षक भर्ती में इसी वजह से काफ़ी स्टूडेंट है जो परेशान है कि वो लोग सोच रहे हैं कि यार अब छत्तीसगढ़ में तो बोनस अंक और अब जो है आरक्षण इतने परसेंट आरक्षण के 58% आरक्षण पर ज्वाइनिंग दिया जाएगा या 50% आरक्षण पर। इन सभी चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा दुविधा उत्पन्न हो रही है, जिसकी वजह से छात्रों को बहुत ज़्यादा दिक्कतें जो है हो रही हैं। 12,489 शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर, और ये आपका जो है सिर्फ बस्तर और सरगुजा संभाग वाले स्थानीय निवासियों के लिए हैं। ये पोस्ट जो है किसी दूसरे संभाग वाले स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल नहीं है। तो जिनको लगता होगा कि हमारा तो एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो गया है, तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। अगर एग्ज़ाम्स क्वालिफाई हो गया होगा, फिर भी आपको जो है अपात्र घोषित कर दिया जाएगा, क्योंकि अब बाकी संभाग के लिए नहीं है। आने वाले समय में जो है 14,000 जो शिक्षक भर्ती परीक्षा आपका होने वाला है, ये आपके जो है अगले 3 संभाग जो आपके जो है बिलासपुर हो गया, ये बिलासपुर वालों के लिए रहेगा 14,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा बिलासपुर के लिए रहेगा, रायपुर वालों के लिए रहेगा और दुर्ग संभाग वाले स्टूडेंट के लिए रहेगा। तो इस तरह से तो ये सभी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके कॉम्पिटिशन्स के हिसाब से, आपके भर्ती परीक्षा के हिसाब से। तो जिस तरह से बस मेहनत कर रहे हैं, प्रिपरेशंस कर रहे हैं, आपको बस उसी तरह से प्रिपरेशंस करते रहना, उसी तरीके से आपको जो है मेहनत करते रहना। और जितना ज़्यादा आप मेहनत करेंगे, जितना ज़्यादा आपका प्रिपरेशंस है, उसी के हिसाब से आपका रिज़ल्ट भी अच्छा होगा। तो 50% आरक्षण का यही मैं बताना चाहता हूँ कि 50% आरक्षण ही होना चाहिए और सभी वर्ग को जो है समान अधिकार मिलना चाहिए, किसी को ना कम ना किसी को जो है कोई ज़्यादा। लेकिन जो है सबसे ज़्यादा देखा जाता है कि ST को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, उनको जो है 32% आरक्षण दिलाने के बाद जो है हर एक सरकार करती है। लेकिन जो SC का आरक्षण कम है उन पर बात नहीं होती, जो OBC का आरक्षण है उन पर जो है बात नहीं होता, जो जनरल का आरक्षण है उन पर जो है बात नहीं होता, जो EWS कोटे से मिलता है तो उनकी बात करने वाला कोई नहीं है। सिर्फ ST वर्ग को ही ज़्यादा प्रेफरेंस में रखा जाता है, ज़्यादा ही प्रेफरेंस दिया जाता है। तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको यही मैं बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में होने वाली आने वाली जो है आप अपकमिंग जॉब की आप जो है अपकमिंग वैकेंसीज़ की तैयारी जो है कर सकते हैं।
अगर आप अपकमिंग वैकेंसीज के तैयारी करोगे तो डेफिनेटली आपको कामयाबी मिल पाएगा, आपको सफलताएं जो है मिल पाएगा। तो अगर आप अभी से प्रिपरेशंस करोगे, अभी से तैयारी करोगे, अभी से अगर आप जो है हार्ड वर्क करोगे तो डेफिनेटली है कि इसमें आपको सक्सेस मिल पाएगा, डेफिनेटली है कि इसमें आपको कामयाबी जो है मिल पाएगा। तो बस मेहनत और अपने आप पर जो है बिलीव करना है, खुद के ऊपर भरोसा करना है। तो जितना ज़्यादा आप खुद के ऊपर भरोसा रखोगे, बिलीव करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा आपके लिए जो है अच्छा होने वाला है, उतने ही ज़्यादा कामयाबी फिर आपको मिल पाएगा। सो I hope videos अच्छा लगा हो। अगर वीडियोस पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करके रख लीजिए एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। और इसी तरह से मेरे चैनल्स पर जो है नए नए वीडियोस, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस जो है मिलते रहेंगे। तो जो भी स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा एग्जाम्स की स्टडी कर रहे हैं, प्रिपरेशंस कर रहे हैं, बस अच्छे से मेहनत करते रहिए, कंसिस्टेंसी को मेंटेन कीजिए, डेली रूटीन को फॉलो कीजिए। बस ये बिल्कुल भी मत सोचो कि हमारा सिलेक्शन हो पाएगा नहीं हो पाएगा। डेफिनेटली इसमें आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा, डेफिनेटली है कि इसमें आपको कामयाबी भी मिल पाएगा। इसलिए मेहनत और अपने हार्ड वर्क के ऊपर जो है आपको फोकस करना है, सबसे मेन इम्पोर्टेंट है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो जितना ज़्यादा हो सके अपने आप के ऊपर भरोसा रखो, खुद के ऊपर काम करो, खुद के ऊपर बिलीव करो। इस दुनिया में कोई नहीं है जो आपको हरा सके। तो ये बिल्कुल भी मत सोचो कि कौन कितने इंटेलिजेंट है, किसके पास कितना हुनर है। सबसे पहले अपने आप को देखो, बस मेहनत करो, आपकी सफलता निश्चित रूप से मिलेगा। बस हमें काम करते जाना है।